Glycolysis, glycogenesis, glycogenolysis and gluconeogenesis. What are the main differences between them? Hello everyone, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल में। ज़्यादातर स्टूडेंट्स रेस्पिरेशन और डाइजेशन की इन चार प्रोसेसेस में कंफ्यूज रहते हैं, तो आज हम आपकी कंफ्यूजन दूर किए देते हैं। लेकिन उससे पहले प्लीज़ हमारा चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे की लाल रंग की बटन दबाइए और वहाँ बेल बनी होगी उसको भी दबाएं आप, ताकि लगातार आपको हम नोटिफिकेशन देते रहें, अच्छे-अच्छे वीडियोस देते रहें। सबसे पहले तो आप दो बातें जान लें। बायोलॉजी में लिसिस मतलब स्प्लिटिंग, टूटना, और जेनेसिस मतलब फॉर्मेशन, बनना। तो आइए शुरू करते हैं glycolysis. ग्लाइको मतलब होता है शुगर या ग्लूकोज और लिसिस मतलब splitting. It is also called EMP pathway. इसे ईएमपी पाथवे भी कहते हैं क्योंकि तीन अलग-अलग साइंटिस्ट एम्बडेन, मेयरहॉफ और पार्नस ने 1930 में इसको डिस्कवर करा था। Glycolysis is the process of partial oxidation of glucose into two molecules of pyruvic acid through a series of 10 enzyme mediated reactions. Glycolysis एक ऐसी क्रिया है जिसमें ग्लूकोज का पार्शियल यानी आंशिक रूप से ऑक्सीडेशन होता है, टूटता है वो, और जब टूटता है तो पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स बनते हैं। ये क्रिया यानी कि ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बनने में लगभग 10 एंजाइम्स का यूज होता है। Glycolysis साइटोसोल या साइटोप्लाज्म में होती है और ये कॉमन पथ है एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन के लिए, यानी ऑक्सीजन हो या ना हो glycolysis हो सकती है। अब glycogenesis, it is the conversion of excess of glucose into glycogen by liver cells with the help of insulin secreted by the pancreas. जब हम अपने बॉडी में एक्सेस अमाउंट में ग्लूकोज ले लेते हैं तो उसे लीवर की सेल्स के द्वारा जो है ग्लाइकोजन में तोड़ करके या बदल करके स्टोर कर लिया जाता है, और इस कार्य में हेल्प करता है पैनक्रियाज की बीटा सेल से निकलने वाला इंसुलिन हार्मोन। यानी ग्लूकोज की एक्सेस अमाउंट को इंसुलिन हमारे शरीर में कंट्रोल करता है। अगला glycogenolysis. It is the conversion of glycogen into glucose by the liver cells with the help of glucagon secreted by pancreas.
ये प्रोसेस Glycogenesis के ठीक अपोजिट है। इसमें जो ग्लाइकोजन स्टोर करा गया था शरीर में वो फिर से ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाता है, लेकिन लीवर सेल्स के द्वारा ही। और इसमें जो हार्मोन हेल्प करता है वो है पैनक्रियाज की अल्फा सेल से निकलने वाला ग्लूकागोन। यानी बॉडी में एक्सेस अमाउंट ऑफ ग्लूकोज को इंसुलिन और लेस अमाउंट ऑफ ग्लूकोज को ग्लूकागोन कंट्रोल करता है। लास्ट Gluconeogenesis, नाम से ही पता चल रहा है, नियो मतलब कुछ नया बनेगा, जेनेसिस मतलब निर्माण, formation. It is the formation of glucose or glycogen from non carbohydrate sources such as amino acid, fatty acid, glycerol, etc. It takes place in liver, kidneys and striated muscles. जब हमारे शरीर में किसी कारण से एनर्जी लेवल यानी ग्लूकोज या ग्लाइकोजन घट जाता है तो उस टाइम पे बाहर से भी ग्लूकोज न लिया जा रहा हो तो शरीर में मौजूद फैट और प्रोटीन के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको कार्बोहाइड्रेट प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिससे एनर्जी मिलती है। ये क्रिया लीवर, किडनी और रेखित पेशियों में होती है। For any queries please comment and subscribe, like, share our channel, our videos.